शिष्य उत्तराधिकार एक आवश्यक विषय। वाणी पीटिया से वैदिक साहित्य के मूर्ख विद्वान जो शिष्य उत्तराधिकार के पारलौकिक अनुभूत स्रोतों के माध्यम से पारलौकिक संदेश प्राप्त करने की परवाह नहीं करते हैं, निश्चित रूप से भ्रमित होंगे। वेदों का वास्तविक संदेश प्राप्त करने के लिए व्यक्ति को ब्रह्म संप्रदाय के शिष्य उत्तराधिकार की श्रृंखला में वर्तमान लिंक या आध्यात्मिक गुरुवार से संपर्क करना चाहिए, जहां योग ध्यान के अभ्यास की उपेक्षा नहीं की जाती है। भक्त भक्ति योगी हैं, वे निर्विशेष ब्रह्म पर ध्यान करने के लिए परेशानी नहीं उठाते हैं। जैसा कि यहाँ बताया गया है, वे ब्रह्म परमम या सर्वोच्च ब्रह्म का ध्यान करते हैं। निर्विशेषवादियों को भगवान की व्यक्तिगत विशेषता के बारे में कोई जानकारी नहीं है, लेकिन भगवान ब्रह्मा और उनके शिष्य उत्तराधिकार के सदस्य भगवान को उनके व्यक्तिगत रूप में देखना चाहते हैं। srila prabhupada की पुस्तकें, व्याख्यान, वार्तालाप और पत्र इस आवश्यक विषय की व्यापक प्रस्तुति प्रदान करते हैं, जैसा कि वाणी कोट्स अनुशासन उत्तराधिकार श्रेणी में देखा गया है। उनकी पुस्तकों का एक परिचय निम्नलिखित आठ उद्धरणों में दिया गया है। srila prabhupada की पुस्तकों से उद्धरण ब्रह्मा भगवान के व्यक्तित्व से वैदिक ज्ञान के प्रत्यक्ष प्राप्त करता है और जो कोई भी ब्रह्मा से शिष्य उत्तराधिकार में अपने सौंपे गए कर्तव्यों का निर्वहन करता है, उसे इस जीवन में प्रसिद्धि और अगले जीवन में मोक्ष प्राप्त होता है। ब्रह्मा से प्राप्त शिष्य उत्तराधिकार को ब्रह्म संप्रदाय कहा जाता है। ब्रह्मा से शिष्य उत्तराधिकार की ये पंक्ति आध्यात्मिक है, जबकि मनु से वंशावली उत्तराधिकार भौतिक है, लेकिन दोनों कृष्ण चेतना के एक ही लक्ष्य की ओर प्रगतिशील हैं। श्रीमद् भागवत तीन दशमलव एक तीन आठ। भागवत धर्म शुद्ध भक्तों, नारद, शुकदेव गोस्वामी जैसे भगवान के सर्वोच्च व्यक्तित्व के प्रत्यक्ष प्रतिनिधियों और शिष्य उत्तराधिकार में उनके विनम्र सेवकों द्वारा प्रतिपादित धर्म की प्रक्रिया है। भागवत धर्म को समझने से व्यक्ति तुरंत भौतिक संदूषण से मुक्त हो जाता है। जीव जो भगवान के अभिन्न अंग हैं, इस भौतिक संसार में कष्ट सहते हुए घूम रहे हैं। श्रीमद् भागवत छह दशमलव एक छह चालीस। कृष्ण ने अर्जुन को bhagavad gita पुनः सुनाई, जिससे वह इस युग में इस ज्ञान का पहला शिष्य बन गया। इसलिए इस युग का पारलौकिक व्यक्ति उस शिष्य पंक्ति में है जो अर्जुन से शुरू होती है। भौतिकवादी अनुसंधान कार्य से खुद को परेशान किए बिना ट्रांसेंडेंटली सबसे उत्तम तरीके से इस शिष्य उत्तराधिकार के माध्यम से पदार्थ और एंटी मैटर से संबंधित सच्चाई को प्राप्त करता है और इस तरह खुद को बहुत परेशानी से बचाता है। अन्य ग्रहों की आसान यात्रा अध्याय एक। चूंकि हम श्री chaitanya mahaprabhu के शिष्य उत्तराधिकार की इस श्रृंखला से संबंधित हैं, श्री चैतन्य चरितामृत के इस संस्करण में हमारे छोटे मस्तिष्क द्वारा नवंबर निर्मित कुछ भी नहीं होगा, बल्कि मूल रूप से स्वयं भगवान द्वारा खाए गए भोजन के अवशेष होंगे। भगवान श्री chaitanya mahaprabhu तीन गुणात्मक गुणों के सांसारिक स्तर से संबंधित नहीं हैं।
वह एक जीवित प्राणी की अपूर्णेंद्रिय धारणा की पहुंच से परे पारलौकिक स्तर से संबंधित हैं। चैतन्य चरितामृत आदि लीला सारांश प्रत्येक अध्याय के अंत में लेखक शिष्य उत्तराधिकार के मूल्य को स्वीकार करता है। उन्होंने कभी ये दावा नहीं किया कि उन्होंने शोध कार्य करके इस पारलौकिक साहित्य को लिखा है। वह केवल स्वरूप दामोदर, रघुनाथ दास गोस्वामी और अन्य आधिकारिक व्यक्तियों द्वारा लिए गए नोट्स के प्रति अपनी ऋणीता स्वीकार करते हैं। यह पारलौकिक साहित्य लिखने का तरीका है जो तथाकथित विद्वानों और शोधकर्मियों के लिए कभी नहीं है। चैतन्य चरितामृत मध्य लीला आठ दशमलव तीन एक दो वैदिक ज्ञान अधिकृत है और इसे प्रयोग द्वारा नहीं बल्कि प्रामाणिक अधिकारियों द्वारा समझाए गए वैदिक साहित्य के प्रामाणिक कथनों द्वारा प्राप्त किया जाता है। केवल विद्वान बन जाने से कोई वैदिक कथनों को नहीं समझ सकता। व्यक्ति को वास्तविक प्राधिकारी के पास जाना होगा जिसने शिष्य उत्तराधिकार द्वारा वैदिक ज्ञान प्राप्त किया है, जैसा कि bhagavad gita में स्पष्ट रूप से बताया गया है। श्रीमद् भागवत दो दशमलव दो सत्ताईस। जब वेदों को आधिकारिक शिष्य उत्तराधिकार के माध्यम से स्वीकार नहीं किया जाता है तो वेदों के आकस्मिक पाठकों को ज्ञान की उस प्रणाली की आकर्षक भाषा से गुमराह किया जाता है। bhagavad gita में ऐसे मूर्ख विद्वानों पर एक टिप्पणी की गई है, अविपश्चित। वैदिक साहित्य के मूर्ख विद्वान जो शिष्य उत्तराधिकार के पारलौकिक अनुभूत स्रोतों के माध्यम से पारलौकिक संदेश प्राप्त करने की परवाह नहीं करते हैं, निश्चित रूप से भ्रमित होंगे। श्रीमद् भागवत एक दशमलव तीन चौबीस। भगवान मूल आध्यात्मिक गुरुवार हैं और शिष्य उत्तराधिकार में एक व्यक्ति भगवान के संदेश को अपने शिष्य तक पहुंचा सकता है। किसी को भी अपनी स्वयं की प्रक्रिया का निर्माण करके आध्यात्मिक रूप से महसूस नहीं किया जा सकता है, जैसा कि मूर्ख ढोंगियों का फैशन है। bhagavad gita चार दशमलव तीन चार।